एक के बाद एक गवर्नमेंट ऑफिसर्स अपनी खुद की जान लेते जा रहे हैं। और जब भी ऐसा होता है, एक हंगामा होता है, न्यूज़ में आता है, मीडिया में आता है, हम कंसर्न हो जाते हैं और सोचने लगते हैं कि सिविल सर्वेंट्स की प्रॉब्लम क्या है। लेकिन थोड़े दिनों बाद हम जो है वो चीज़ें फिर से भूल जाते हैं। ये अभी न्यूज़ आई है जून ट्वेंटी को ही 2020 को, तीन दिन पहले। कर्नाटका कैडर के senior IAS officer BM Vijay Shankar, जो कि पास्ट में बेंगलुरु अर्बन डिस्ट्रिक्ट के डिप्टी कमिश्नर भी रह चुके हैं, उन्होंने अपने अपार्टमेंट में suicide कर लिया। उनकी एज जो थी 59 थी और उन पे चार्जेस थे कि उन्होंने एक आईएमए स्कैम हुआ था कर्नाटका में, उसमें डेढ़ करोड़ रुपए लिए थे मंसूर खान से, जो कि आईएमए स्कैम का किंग पिन माना जाता है। अभी इन्वेस्टिगेशन बाकी है, ऑटोप्सी वगैरह हो रही है, किसी को पता नहीं कैसे हुआ, लेकिन ये suicide का केस माना जा रहा है। लेकिन चीज़ें यहाँ तक लिमिटेड नहीं है। ये न्यूज़ आई थी 16 मार्च 2015 को। कर्नाटका कैडर के ही बड़े ही ईमानदार आईएएस ऑफिसर डी के रवि ने, जिन्होंने sand mining sand mining mafia के खिलाफ काफ़ी काम किया था, उनका कई बार ट्रांसफ़र भी किया गया था, वो अपने फ्लैट पे डेड पाए जाते हैं, अपनी जगह पे डेड पाए जाते हैं और वो जो उनकी डेड बॉडी पाई गई थी वो काफ़ी संदिग्ध अवस्था में थी, तो पता नहीं चला कि कैसे डेथ हुई थी। तो इनकी इन्वेस्टिगेशन जो है उनके डेथ की सीबीआई ने की थी और सीबीआई ने यह बोला कि वो जो है उनकी डेथ पर्सनल रीजन से हुई थी और इस पर बहुत हंगामा हुआ था। लेकिन फिर जो है लोग चीज़ों को भूल जाते हैं। ये 2015 की बात है। ये इमेज है मुकेश पांडे की। अगस्त 2017 में मुकेश पांडे ने suicide कर लिया। रीजन दिया फैमिली के इशूज। मुकेश पांडे बक्सर ज़िले के बिहार में डीएम थे और इनकी फैमिली जो है एनसीआर में रहती थी। ये उनका suicide नोट है। उसमें उन्होंने लिखा कि उनकी पत्नी और उनकी माँ के बीच के झगड़ों से वो परेशान हो गए थे, पर्सनल रीजन थे और इन्होंने ट्रेन के नीचे आकर अपनी जो है जान दे दी। आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि मुकेश पांडे ने 2011 के civil services की परीक्षा में चौदहवीं रैंक हासिल की थी, जहां पे 6 लाख लोग बैठते हैं, 12 लाख लोग फॉर्म भरते हैं, वहां पे इन्होंने चौदहवीं रैंक लाई थी। काफ़ी जो था मेरिट था इनमें, काफ़ी इनमें काबिलियत थी, लेकिन छोटे से पर्सनल प्रॉब्लम, फैमिली प्रॉब्लम इन पे इतना हावी पड़ गया कि इन्होंने अपनी जान दे दी और हमने एक सितारा खो दिया। एक आईएएस ऑफिसर की ज़िंदगी जो है हर कोई चाहता है, हम सभी चाहते हैं, हम सबको ही जो है सरकारी नौकर बनना चाहते हैं, क्योंकि बंगलो मिलता है, गाड़ी मिलती है, पैसा होता है, इज्जत होती है। लेकिन उसके पीछे जो स्ट्रगल है और जो एक आईएएस ऑफिसर बनना या आईपीएस ऑफिसर बनना या आपके पब्लिक सर्विस कमीशन में ऑफिसर बनना, उसके बाद जो लाइफ की स्ट्रगल होती है, वो स्ट्रगल पे किसी का ध्यान नहीं जाता, बस सिलेक्शन पे जाता है। वो स्ट्रगल ये है कि आपके ऊपर से पॉलिटिकल प्रेशर होता है, वो स्ट्रगल ये है कि आपके ऊपर माफिया का प्रेशर होता है, वो स्ट्रगल ये है कि आप अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पाते, टाइम नहीं दे पाते फैमिली को, बाल बच्चों के लिए, और घर में खुश रहना न रहना वो जो है आपकी वर्क लाइफ पे डिपेंड करने लगता है। और घर में अगर खुश नहीं है तो आपकी वर्क लाइफ भी जो है वो भी डिस्ट्रॉय होती है। कभी भी आप ट्रांसफर हो जाते हो अपनी ईमानदारी के कारण, तो ये सारी चीज़ें जो हैं कई बार हमें समझ में नहीं आती अपने सिलेक्शन के पहले या तैयारी के दौरान, और हम सोचते हैं कि लाइफ जो इनकी बहुत ज़्यादा लाइट है, इसमें बहुत कुछ शो है, लेकिन शायद ऐसा कुछ नहीं होता। ऑफिसर बनने के बाद जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं वो इंसान की पर्सनालिटी पर कई बार हावी हो जाती हैं और ऐसी चीज़ें हो जाती हैं। इसका एग्जाम्पल देखिए, बीके बंसल और उनके बेटे योगेश को देखिए। BK Bansal ministry of corporate affairs में डायरेक्टर जनरल थे। बीके बंसल ने अपनी जान दे दी और साथ ही साथ उनके बेटे योगेश ने भी जान दे दी। ये कुछ सालों पहले ही हुआ था। इसके पहले बीके बंसल पे करप्शन के चार्जेस लगे थे और ये कहते हैं कि हमें जो है हैरस किया जाता था पुलिस की तरफ से, ऊपर से। इसके कारण ही इनकी बेटी और इनकी पत्नी ने पहले suicide कर लिया था और बाद में जो है पूरी फैमिली खत्म हो जाती है। बीके बंसल और उनके बेटे योगेश ये दोनों भी suicide कर लेते हैं, suicide नोट छोड़ के चले जाते हैं। वो भी वो ट्रांसफर करते हैं प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया को, जो कि वो नोट जो है ट्वीट करती है। तो ऐसा क्यों होता है, क्यों इतनी अच्छी जॉब करने वाले लोग अपनी जान खुद ले लेते हैं और जिस चीज़ के लिए हम मर रहे हैं, करने की कोशिश कर रहे हैं सिलेक्शन की, वो सिलेक्शन होने के बाद भी ऐसा क्यों करते हैं, अपनी जान क्यों लेते हैं? देखिए, suicide जो है गवर्नमेंट सर्वेंट जो करते हैं उनकी ये तीन चार फैक्टर होते हैं। सबसे पहला तो होता है वर्क लाइफ का प्रेशर। जब आप एक बार कुर्सी पे जाते हो, गवर्नमेंट सर्वेंट बनते हो, तो आपके ऊपर जो है तरह तरह के प्रेशर होते हैं। एक तो सबसे बड़ा प्रेशर होता है पब्लिक का टारगेट्स पूरा करने का। कई बार पब्लिक ही नहीं समझती है, पब्लिक ही आपका साथ नहीं देती है। और ऊपर से कई बार आपके ऊपर जो है पॉलिटिकल प्रेशर होता है, आपको पता है ब्यूरोक्रेसी का और पॉलिटिशियन का नेक्सस होता है, साथ ही साथ माफिया का नेक्सस होता है। ये सारे नेक्सस के बीच में एक ब्यूरोक्रेट फंस जाता है। अगर वो उनके खिलाफ जाए तो उसका ट्रांसफर कर दिया जाता है और अगर ट्रांसफर हुआ तो आपकी पर्सनल लाइफ भी अफेक्टेड हो जाती है। इस बीच में ब्यूरोक्रेसी के अंदर की प्रॉब्लम भी है। ब्यूरोक्रेसी का कई बार जो फ्रेटर्निटी है वो आपका साथ नहीं देता। जो गवर्नेंस में एथिक्स फॉलो करने हैं वो फॉलो नहीं किए जाते। जो रिश्वत ले रहा है टेबल के नीचे, शायद उसको जल्दी अप्रेजल मिल जाता है, जल्दी प्रमोशन मिल जाता है। ये कई सारी चीज़ें हैं। फिर इशूज इन पर्सनल लाइफ होते हैं, क्योंकि एक जो ब्यूरोक्रेट है या जो गवर्नमेंट सर्वेंट है उसके पास कई बार पब्लिक लाइफ में इतना ज़्यादा टाइम देना होता है कि पर्सनल लाइफ में देने के लिए टाइम नहीं होता। दूसरी बात, कई बार जो है वाइफ है, मदर है, जो रिलेटिव्स हैं, उनको बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होती है कि एक बार नौकरी में गया तो बहुत पैसा होगा, हमें भी कुछ देगा। ये सारे दबाव के बीच में एक जो है गवर्नमेंट सर्वेंट फंस जाता है। और एक चीज़ है एक्सपेक्टेशंस वर्सेस रियलिटी का। आप जाते तो बहुत एक्सपेक्टेशन लेके कि ऐसे हाई फाई लाइफ होगी, ऐसे कुछ होगा, वैसा कुछ होगा, लेकिन अगर आप ईमानदारी से काम करो तो वो हाई फाई लाइफ शायद ही होती है, नहीं होती। आप देखिए, एक ब्यूरोक्रेट को पब्लिक में जाने से पहले ये सोचना पड़ता है कि वो कैसी शर्ट पहनेगा, कैसा कपड़ा पहनेगा। आपको पता होगा कि जो आपके तेलंगाना की बहुत सीनियर सीनियर जो ias ऑफिसर हैं लेडी साबरवाल मैडम, उन पर एक बार मैगजीन ने एक न्यूज छाप दिया कि उन्होंने वेस्टर्न कपड़े पहने हैं। अब उन्होंने बोला कि एक बार मेरी पार्टी थी, पर्सनल चीज थी, उसमें मैं वेस्टर्न कपड़े पहन के चली गई, पूरे इंडिया में वो इशू बन गया। आप सोचिए कितना प्रेशर है कि इमेज बिल्ड करना है, एक इमेज हमेशा मेंटेन करना है कि आप ऐसे हो, आप ऐसे मेंटेन करोगे एक ऑरा होगा, लेकिन उस ऑरा के साथ प्रेशर कितना आप सोचिए हर लेवल पे। अरे ब्यूरोक्रेट तो मरने के बाद भी ट्रोल होते हैं। मुकेश पांडे की जब डेथ हुई तो कई लोगों ने उनको जो है TWITTER पे, यूट्यूब पे, Facebook पे बोला कि बहुत वीक थे, फैमिली प्रॉब्लम के कारण उनकी डेथ हो गई। आप सोचिए ब्यूरोक्रेट को मरने के बाद भी ट्रोल किया जाता है, ऐसी सिचुएशन है। लेकिन एक बात सोचिए कि जो इंसान पब्लिक सर्वेंट है, जिसके ऊपर इतनी जिम्मेदारी है, उसकी हेल्प कौन करेगा? जब वो निराश हो तो उसकी हेल्प कौन करेगा? आप एक बात सोचिए, कोई नहीं होता। तो सॉल्यूशन भी डिस्कस करिए। हाँ, कुछ सॉल्यूशन है। एक तो देखिए इमीडिएट सॉल्यूशन है, ब्यूरोक्रेट को भी काउंसलिंग चाहिए, उसको भी साइकोलॉजी से मिलने की जरूरत है, वो भी साइकियाट्रिस्ट की मेडिकेशन ले सकता है। हेल्पलाइन नंबर जो है वो सबके लिए है, वो भी हेल्प ले। लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन ये है जो हमारे लिए भी है, उनके लिए भी है, योगा, मेडिटेशन, माइंडफुलनेस जैसी चीज़ें की जाए ताकि इतना वर्क लाइफ प्रेशर और इतनी जो है पर्सनल प्रेशर के बावजूद भी जो ब्यूरोक्रेट है एक स्ट्रांग पिलर की तरह सोसाइटी के लिए खड़ा हो।
अब कुछ एक्सटर्नल रिफॉर्म करने की जरूरत भी है। अगर आप ब्यूरोक्रेसी में, पॉलिटिशियंस के बीच में, सब जगह अगर आप एंटी करप्शन एक्टिविटीज करो, एंटी करप्शन स्टेप्स लो, तो सिस्टम ऐसे ही रिफॉर्म हो जाएगा। ये जो माफिया और पॉलिटिकल जो नेक्सस बना हुआ उसको तोड़ने की जरूरत है। अदरवाइज कई सैंड माफिया ऐसे हैं जो ब्यूरोक्रेट के जान के पीछे पड़े हुए हैं, लेकिन उनको पॉलिटिकल एक जो है वहां से ब्लेसिंग मिली हुई है और उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाता। तो ये जो नेक्सस है इसको ब्रेकडाउन करने की जरूरत है। दूसरी बात है फेयर अप्रेजल करने की। ऐसा नहीं कि जो करप्ट ब्यूरोक्रेट हो आप जो है उसको प्रमोशन देते रहो और जो ईमानदार है, ऑनेस्ट है, उसको पीछे करते रहो, उसका ट्रांसफर करते रहो। इसलिए बहुत जरूरी है कि आपको एक अनरीजनेबल ट्रांसफर जब भी हो उसको जो है जस्टिफाई करने की जरूरत है। एक पॉलिसी आनी चाहिए कि ये ट्रांसफर जो कई, जो आपको पता ही है अशोक खेमका के बारे में, पता नहीं वो शायद पचास बार ट्रांसफर हो चुके हैं, तो इसको रोकने की जरूरत है कि इतनी बार ट्रांसफर क्यों हो रहा है, चाहे वो डिपार्टमेंटल हो या लोकेशनल हो, इतनी बार ट्रांसफर क्यों हो रहा है। अगर आप ब्यूरोक्रेटिक पूरा ओवरहॉल करना चाहोगे, गवर्नेंस का ही ओवरहॉल करना चाहोगे, तो उससे भी मदद मिलेगी। और इसके लिए वीरप्पा मोइली हेडेड जो है सेकंड एआरसी रिपोर्ट, वहाँ जो एथिक्स एंड गवर्नेंस है उसको जो है अपनाने की जरूरत है बहुत अच्छे तरीके से ब्यूरोक्रेसी में। साथ ही साथ हाई टाइम हो गया है कि जब आप ब्यूरोक्रेट को, सिविल सर्वेंट को जब ट्रेनिंग देते हो तो वहाँ पे एक बहुत अच्छा मॉड्यूल इंट्रोड्यूस करो जहाँ उनको emotional quotient, management of emotion और प्रेशर हैंडल करने की जो चीज़ें हैं वो बताई जाएं, और वर्क और पर्सनल लाइफ को कैसे बैलेंस करना है। कि आप देख रहे हैं कई ब्यूरोक्रेट तो पर्सनल लाइफ के कारण उनकी डेथ हुई है, वर्क से ज़्यादा। पर्सनल लाइफ के भी एथिक्स देखने होंगे, वर्क एथिक्स के अलावा इन सारी चीज़ों पे फोकस करना होगा। और जो ट्रेनिंग होनी चाहिए, चाहे वो पीसीएस ऑफिसर की हो या फिर ias officer की, आईपीएस ऑफिसर की हो, ऐसी हो कि ये सारी चीज़ें वहाँ पे सिखाई जाएं। तो कई बार एस्पिरेंट जो है वो समझ नहीं पाते कि एक ब्यूरोक्रेट के पीछे जो है कितना प्रेशर होता है, और वो सोचते हैं कि उनकी जो तैयारी का फेज है वही बहुत ज़्यादा स्ट्रगल से भरा हुआ है। ये हुआ था कि एक 28 साल के यूपीएससी एस्पिरेंट ने, आपको पता होगा कि दिल्ली में suicide कर लिया था जून में, दो तीन साल पहले suicide कर लिया था, क्योंकि वो जो एग्जाम में पहुंचा तो वो लेट हो गया और उसको एंट्री नहीं मिली। इस बात को देखते हुए लब्सना के कुछ जो ट्रेनी ias officer थे उन्होंने एक्शन लिया और उन्होंने बोला कि लोगों को बताने की जरूरत है कि ये चीज़ जो है इतनी रोजी भी नहीं है, इतना भी यहाँ पे मक्खन नहीं है, आप बात को समझो। आप पहले जो स्ट्रगल कर रहे हो वो स्ट्रगल शायद उससे कम है और उस स्ट्रगल को आप जो है सहने की आदत डालो। तो उनका ये कहना था कि जो ह्यूमन एस्पेक्ट है इंडियन ब्यूरोक्रेसी का वो हम पब्लिक के सामने लाएं। इसके लिए उन्होंने देखिए Facebook पे एक पेज ही बनाया ह्यूमंस ऑफ लब्सना, और वहां जो है वो सारी स्टोरीज डालते हैं, क्योंकि आपका जो ब्यूरोक्रेसी है उसका जो ह्यूमन फेस है वो फेसलेस है, लोग नहीं जानते। तो वो जब आप समझ जाएंगे तो शायद जो है आपका स्ट्रगल आपको सही लगने लगेगा, आप उससे परेशान नहीं होगे। तो एक अच्छा इनिशिएटिव था लिया गया, ह्यूमंस ऑफ लब्सना बनाया गया। एग्जाम के प्रेशर के पहले आप थोड़ा ब्यूरोक्रेटिक प्रेशर को समझ लो, इसीलिए ये पेज बनाया गया। देखिए ब्यूरोक्रेट भी एक ह्यूमन होता है, तो एक एस्पिरेंट को ये बताने की जरूरत है कि जब आप ब्यूरोक्रेट बनोगे तो वो भी ह्यूमन ही बनोगे, अभी भी ह्यूमन ही हो, तो वो स्ट्रगल जो आगे करने वाले हो वो स्ट्रगल आज भी करो। वहाँ पे कई एग्जाम्पल दिए जाते हैं, जैसे एक 2017 बैच के ias officer हैं, नौ साल की एज में जो है उनकी दोनों आंखों की रोशनी चली गई थी, फिर भी वो ias officer बने। और आपको ये बताऊं कि उनको ये नहीं पता होता था कि वो कपड़ा उन्होंने उल्टा पहना है कि सीधा पहना है, ऊपर पहना है कि नीचे पहना है, फिर भी उन्होंने स्ट्रगल किया और सक्सीड किया। आप बताइए उनका स्ट्रगल और एग्जाम में लेट होने वाला स्ट्रगल क्या दोनों सेम है? नहीं है। हमें कहीं ना कहीं इंटरप्रिटेशन करने की जरूरत है कि कौन सा स्ट्रगल ज़्यादा है कौन सा कम है, तभी जो हम स्टेबल रह पाएंगे। तो इसीलिए ये जो पेज है, इनकी जो इनिशिएटिव है ह्यूमंस ऑफ लब्सना, काफ़ी पॉपुलर हुई और इससे काफ़ी लोगों को हेल्प मिली है, बढ़ावा मिला है कि हाँ आगे भी स्ट्रगल है, अभी भी स्ट्रगल है, दोनों को जो है पैरेलल लेके चलने की जरूरत है, घबराने की जरूरत नहीं है। वरना देखिए ऐसे केसेस आते रहेंगे। महाराष्ट्र के एटीएस के चीफ, एटीएस के चीफ महाराष्ट्र के हिमांशु रॉय ने डिप्रेशन में अपना जो है खुद का जान ले ली उन्होंने, क्योंकि उनको एक इनक्यूरेबल कैंसर था।
अभी जून की ही बात है, दिल्ली में एक आईआरएस ऑफिसर ने अपनी जान इसलिए ले ली क्योंकि उनको कोविड हुआ था। बाद में वो कोविड नेगेटिव टेस्टेड भी हुए, लेकिन उनको ये लगा कि नहीं, हम फिर भी लोगों को फैला देंगे और उन्होंने अपनी जान ले ली। आपको पता होगा पहले एक सुरेंद्र दास की बात हुई थी, ये यूपी कैडर के IAS officer, IPS officer sorry, तो इन्होंने जो है जहर खा लिया क्योंकि इनका जो है वाइफ के साथ इशू चल रहा था। तो ये सारे केसेज जो होते रहेंगे। तो यही इशू जो है मुझे आपके साथ आज डिस्कस करना था कि गवर्नमेंट सर्वेंट बनने से पहले न जान खोएं, न गवर्नमेंट सर्वेंट बनने के बाद जान खोएं। जान जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइफ जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। स्ट्रगल आती है तो चली भी जाती है, लेकिन ये ज़िंदगी जब एक बार जाती है ना तो दोबारा नहीं आती है।